हाय दोस्तों, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी दोस्त Shruti Gupta और आज के वीडियो में मैं रिव्यू करने वाली हूं khadi natural के handmade herbal soap का। जी हाँ दोस्तों, handmade herbal soap यानी इसमें बिल्कुल भी केमिकल नहीं है। वैसे भी khadi इंडिया एक बहुत ही जाना माना ब्रांड है और आप सभी को पता है कि khadi इंडिया के जो भी khadi के प्रोडक्ट होते हैं वो बिल्कुल नेचुरल होते हैं, इसमें बिल्कुल भी केमिकल नहीं होता है। तो नेचुरल है, हर्बल है, केमिकल फ्री है, हैंडमेड है, इसलिए मैंने इसे ऑनलाइन परचेज़ किया है और ये मेरा सेकंड टाइम है, ठीक है। इससे पहले भी मैं इसको परचेस कर चुकी हूँ एंड इसको यूज करने के बाद जो अनुभव था बहुत ही अच्छा था, वही अनुभव आज आप लोग के साथ शेयर करूँगी। तो ज़्यादा बातों को ना बढ़ाकर आज का ये रिव्यू वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना और बगल में लगी घंटी बजा देना। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं khadi natural के प्योर नीम सोप का। दोस्तों ये जो नीम सोप है ये handmade herbal soap है और इसमें आपको बहुत सारे एसेंशियल ऑयल मिलेंगे। ये ऑल स्किन टाइप है एंड इसके बैक में भी आपको दिखा देती हूँ। बैक में इसके की इंग्रेडिएंट्स दिए गए हैं जो है purified water, glycerine, aloe vera extract, coconut oil and neem oil and rose water extract. यानी इसमें किसी भी तरह का केमिकल नहीं है। ये डर्मेटोलॉजिकल टेस्टेड है, केमिकली टेस्टेड भी है और जीएमपी सेटिस्फाई भी है। दोस्तों ये जो सोप है 125 ग्राम आता है, यानी एक सोप 125 ग्राम का है एंड ये मेड इन इंडिया है। आपको पता है ना khadi इंडिया के सारे प्रोडक्ट मेड इन इंडिया होते हैं, ये कोई बताने वाली बात नहीं, फिर भी ये मेड इन इंडिया है, ये मैं आपको बता देती हूँ। एंड ये जो सोप है ये सेवेंटी रुपीज़ का आपको मिलेगा। आपको लगेगा थोड़ा सा यार बहुत महंगा है, बट नहीं, handmade soap इससे भी ज़्यादा महंगे आते हैं, उस हिसाब से ये सोप काफ़ी सस्ता पड़ा है। एंड आपको बता दें सेवेंटी रुपीज़ ज़रूर मेंशन कीजिए, पर इसे ऑनलाइन परचेस करोगे तो ये सिक्सटी रुपीज़ का आपको पड़ेगा। ये मार्च 2020 का बना हुआ है और ये 36 मंथ इसकी जो सेल्फ लाइफ है वो 36 मंथ है। 100% वैगन है, ठीक है। इसको बनाने में किसी भी एनिमल्स को हार्म नहीं किया जाता है, ठीक है। एंड ये आयुर्वेदिक सोप है, herbal soap है। तो अगर आपको एक्ने एंड पिंपल्स की प्रॉब्लम है तो आप इस सोप को ट्राई कर सकते हो। सेकंड हम बात करेंगे हनी ग्लिसरीन सोप की। दोस्तों ये भी handmade herbal soap है with essential oil, all skin type है। एंड इसके बैक में भी आपको दिखा देती हूँ। इसकी की इंग्रेडिएंट्स जो है वो थोड़ी सी चेंज है। इसमें है आपको purified water, glycerine, aloe vera extract and मधु यानी हनी। दोस्तों हनी और जो ग्लिसरीन होता है वो स्किन को सॉफ्ट बनाने के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है एंड इसको यूज करने के बाद एक फ्रेशनेस भी आती है एंड स्किन ड्राई ड्राई सी नहीं फील होती है। ये सोप भी 125 ग्राम का मिलेगा आपको एंड मेड इन इंडिया है एंड सेवेंटी रुपीज़ इसकी भी एमआरपी है, बट इसे ऑनलाइन परचेस करोगे सिक्सटी रुपीज़ का पड़ेगा। अप्रैल 2020 का बना है, इसकी सेल्फ लाइफ छत्तीस मंथ है एंड हंड्रेड परसेंट वैगन है। इसको बनाने में किसी भी एनिमल्स को हार्म नहीं किया गया है। khadi इंडिया का यहाँ पर लोगो भी मेंशन है एंड डर्मेटोलॉजिकल टेस्टेड है एंड केमिकली टेस्टेड भी है जीएमपी जीएमपी सेटिस्फाई भी है। तो और इनकी कस्टमर केयर लाइन भी यहाँ पर दी गई है, यानी आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप इनकी कस्टमर केयर में भी संपर्क कर सकते हैं। तो ये है खादी इंडिया का honey glycerin soap. And next soap की हम लोग बात कर लेते हैं तो ये है पाइनएप्पल सोप। जी हाँ दोस्तों, पाइनएप्पल में होता है विटामिन सी भर भर के, तो ये हमारी स्किन के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। एंड handmade herbal soap है विद एसेंशियल ऑयल है, फॉर ऑल स्किन टाइप है, यानी कैसी भी स्किन टाइप है आप इसको यूज कर सकते हो। 125 ग्राम प्रोडक्ट क्वांटिटी के साथ ये आता है। बैक में इसके क्री इंग्रेडिएंट्स हैं, थोड़े से चेंज हैं। ये प्योरीफाइड वाटर है, ग्लिसरीन है, वेजिटेबल्स ऑयल्स है इसमें एंड पाइनएप्पल एक्सट्रैक्ट भी है। एंड इसकी रेंज की बात करें तो वही सेवेंटी है, बट आपको ये सिक्सटी का मिलेगा ऑनलाइन जो मुझे मिला है। एंड फरवरी 2020 का बना हुआ है एंड ये 36 मंथ इसकी सेल्फ लाइफ है, यानी दो साल ये चलने वाला है। हंड्रेड परसेंट वैगन है और इसको बनाने में किसी भी एनिमल्स को नुकसान नहीं पहुंचाया जाता है।
और यहाँ पे कस्टमर केयर नंबर भी आपको दिया गया है।
साथ में आपको खादी इंडिया की वेबसाइट भी मिल जाती है। 125 ग्राम आपको प्रोडक्ट क्वांटिटी मिलती है, made in made in India है एंड खादी इंडिया का लोगो दिया गया है। डर्मेटोलॉजिकल टेस्टेड है, केमिकली टेस्टेड भी है, जीएमपी सेटिस्फाई भी है। आपको बता दें ये जो पाइनएप्पल सोप है मैंने यूज किया, इसके बाद आपको एक फ्रेशनेस सी फील होती है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। एंड लास्ट जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है अरोमा के लिए वो है जैस्मिन सोप खादी इंडिया का। जी हाँ, इसकी महक ना वाव है। जी हाँ, बहुत ही अच्छी महक है। handmade herbal soap है with essential oil, all skin type है, जैसा कि मैं आपको बता रही हूँ। ठीक है, लगभग सभी में यही मेंशन किया गया है। एंड uh, इसकी रेंज भी सेवेंटी रुपीज़ है, मई 2020 का बना हुआ है, छत्तीस मंथ इसकी सेल्फ लाइफ है, हंड्रेड परसेंट वैगन है, किसी भी क्या किसी भी एनिमल्स को नुकसान नहीं पहुंचाया गया। कस्टमर केयर नंबर भी यहाँ पे दिया गया है, प्लस इसकी वेबसाइट भी खादी इंडिया की यहाँ दी गई है। खादी इंडिया का लोगो है, डर्मेटोलॉजिकल टेस्टेड है, केमिकली टेस्टेड भी है, जीएमपी सेटिस्फाई भी है। एक सौ पच्चीस ग्राम प्रोडक्ट क्वांटिटी आपको मिलती है एंड प्रोडक्ट जो है वो मेड इन इंडिया है। एंड की इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो वो चेंज है, प्योरीफाइड प्योरीफाइड वाटर है, ग्लिसरीन है, जैस्मिन एक्सट्रैक्ट है, एलोवेरा एक्सट्रैक्ट है एंड यहाँ पर आपको मोगरा एक्सट्रैक्ट भी आ, मिल जाता है। तो इसको जब यूज करते हैं ना जैस्मिन वाला, इसकी महक से ना एकदम मूड एकदम फ्रेश हो जाता है, प्लस आपको फ्रेशनेस सी महसूस होती है। एंड जैस्मीन भी, इसमें भी काफ़ी आयुर्वेदिक तत्व होते हैं जो स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम को दूर करते हैं। तो ये मैंने आप लोग के चार आ, सोप का रिव्यू आप लोग के साथ शेयर किया है। इसके अलावा इनका और भी सोप आते हैं जैसे स्ट्रॉबेरी सोप, तो इस तरह के बहुत सारे सोप हैं। तो आप अगर handmade soap ट्राई करना चाहते हो, इंडिया का बना हुआ handmade soap, तो आपको खादी इंडिया के प्रोडक्ट ट्राई करना चाहिए। खादी इंडिया के और भी प्रोडक्ट मैंने यूज किए हैं, आ, मैं इनसे बहुत सेटिस्फाई हूँ। तो मैं आपको रिकमेंड करती हूँ कि एक बार अगर handmade soap लेना चाहते हो तो आपको खादी इंडिया के प्रोडक्ट ट्राई करना चाहिए। रेंज की बात करें तो आपको सेवेंटी रुपीज़ ज़्यादा लगेगा, लेकिन बट ऐसा नहीं है। बाकी आप handmade soap देखेंगे तो उनकी भी रेंज बहुत ज़्यादा है, तो उस हिसाब से इसकी रेंज बहुत ठीक है। तो दोस्तों आपको ज़रूर एक बार इन सोप को ट्राई करना चाहिए। तो दोस्तों ये था खादी नेचुरल के handmade soap का रिव्यू। आई होप ये जो रिव्यू वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करना।
और।
इन सारे सोप के बारे में, इन handmade soap के बारे में कोई भी मन में सवाल है तो कमेंट्स बॉक्स में पूछ लेना, मैं ज़रूर उसका रिप्लाई करूँगी। वीडियो को लाइक एंड शेयर करना और पहली बार चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ले जय हिंद जय भारत।